वेल्कम बैक टो दिशाए जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था कि बेड्रूम का वास्तु गलत होगा तो उसका आपके जीवन में बहुत ज्यादा नेगेटिव एफेक्ट होगा तो इसका सिल्यूशन हमारे वास्तु एक्सपर्ट क्या करने वाले है आए जानते हैं उनी से मिलके on the site जैसे कि आप देख रहें कि अब हम गर के अंदर आ गएं तो सबसे पहला जो कोना यहाँ पर हम बात करेंगे वो है इस्ट और साउट इस्ट की तरफ का कोना अगर आप देखे तो यहाँ पर एप्लाइंस है और अंदर की तरफ डीवीडी और म्यूजिक सिस्टम वो सब रखा गया खास तो डोर के सामने अब्स्ट्रक्शन नहीं होने चीए इसलिए हमने यहाँ पर खास जियान रखा है कि जो फरनीचर जो बना है आप देख सकते हैं कि बहुत स्लीक बना है ताकि जो एनर्जी अंदर आ रही है वो ब्लॉक नहीं हो उसको बैलेंस करने के लिए मेरे राइ इंडोर प्लांट वो होना का भी शुब माना जाता है positive energies attract होती है और एक तरह से जो appliances है जो heat energy electrical energy develop होती है उसको भी balance करने के लिए इंडोर प्लांट यहाँ पर हमने प्लांट करवा गया है अब आगे और corners के बारे में बात करते हैं यहां पर अगर आप देखें अब हम नौर्थ और नौर्थ वेस्ट की तरफ हैं जैसे कि मैंने बताएगी यहां पर एंग्यूलर डिरेक्शन से तो वायव या कौन जो है वो सामने की तरफ आता है यहां पर कुछ पेंटिंग्स हमने सिलेक्ट करके खास लगवाई है अगर आप देखो तो इसमें जो है वो भी स्थीर पानी बता गया एक वाटर बॉड़ी है क्योंके नौर्थ और नौर्थ वेस्ट की तरफ खास करके नौर्थ की तरफ क्योंके जल तत्वा की दिशा है तो कुछ वाटर बॉड़ी रखी गई है उपर की तरफ आप देखो तो इसमें लोटस या एक पॉंड बताए गया है जहां पे अच्छी ग्रीनरी बताई गई है जो एक जट डोर के डाइगनली ऑपोजिट वायव या कौन में आती है इस तरफ जो एक ग्रीनरी एक चाउट ड बताए गया है जो एक स्टेबिलिटी बताता है एक इस घर के जो इनमेट से इनके बारे में बताता है कि कितने प्रोस्पर हो रहे हैं और दूसरा एक परदेश का यहां पे चित्रा बता है क्योंकि महारे जो क्लाइंट है उनकी डॉटर खास करके परदेश वो जाना चाहती है एंड शीज प्रोस्परिंग वेरी नाइसली इनार करिया तो यह कुछ एलिमेंट्स आपने देखा कि हमने यहां पे वाटर बॉड़ी एक ग्रीनरी इंडोर प्लांट्स और यह सब दरवाजे के ठीक सामने और डाइग ने अपोजिट जो वाल है उधर हमने प्लान करवा है वहां पे एर कंडिशन इंस्टॉल किया है जो भी कूलर जे एर कंडिशनर जे वह नौर्थ वेस्ट की तरफ यह वेस्ट की तरफ आप इंस्टॉल कर सकते हैं तो यहां पे हमने ध्यान रखा है कि नौर्थ वेस्ट कॉर्णर में एर कंडिशनर इंस्टॉल हो उसके बाद जो negative zones है यानि कि south, south, west और west उसमें हमने बैठक plan करवाई है आप देख सकते हैं south की तरफ, south west और west की तरफ इस sofa settings है जो भी negative zones है, south west, west और south उसमें खास करके वजन रखा जाए तो drawing room में हमने south, south west और west sitting area के द्वारा हमने यहाँ पर plan करवाई जिससे पृत्वी तत्वा भी balance होता है और जितने भी family members है वो south west में अगर occupy करते हैं तो उसके लिए यह बहुत auspicious हैं उसके साथ-साथ north और northeast corner जो है यहाँ का drawing room का वो भी हमने free रखवाई है आईए अब आगे बात करते हैं south east की तरफ जो hall room का south east है जैसे के आप देख रहें drawing room के अब हम south east corner की जो बैठा के वहाँ पर हम बैठें south west west यह भी heavy किया है sitting के द्वारा यहाँ पर हम और एक तत्वा जो है अगनी तत्वा वो कैसे balance करें वो भी हमने खास ध्यान रखा है मेरे right hand side आप देख सकते हैं यहाँ पर candles रखी गई है जो evening time में खास कुछ hours के लिए यहाँ पर candles जलाई जाती है और इस तरफ मेरे left hand side में lamp जो है वो वहाँ पर lit करते हैं तो बेजिकली अगर आप देखें तो ड्रॉइंग रूम में जो अगनी तत्वा यहाँ पर जो पानी का जो water element है sitting के द्वारा पूत्वी तत्वा तो यहाँ पर यह तीन तत्वा हमने balance किये अब आई आगे हम kitchen के बारे में बात करते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं कि घर का मध्यभाग है kitchen से पहले घर के मध्यभाग को जिसको ब्रह्मस्थल बोलते हैं पहले के समय में जो ब्रह्मस्थल होता था है उसमें आंगन हुआ करता था जो आकाश की तरफ पुरा खुला रखते थे पर आजकल जो high rises और buildings बनने की वज़े से अब ब्रह्मस्थल का यानि कि आकाश टत्वा का तो लाब उतना नहीं मिल रहा है पर at least जो इसकी एक remedy है जैसे कि पहले के घर में हमने बताए था आपको कि जो center में dome create करवा गया था फॉल सिलिंग के द्वारा और यहां पर हमने क्योंके फॉल सिलिंग पॉसिबल नहीं था और साती में यहां पर जो भी फ्री रखा गया है, कोई प्रॉक्शन या कोई भी कैबिनेट वगेरा यहां पर नहीं बनवाए, चारो तरफ यहां पर फ्री रखा है, क्योंकि ब्रह्मास्तल आइडियली जो घर का मध्यभागे वो रिक्त होना चीए, फ्री होना चीए, वहां कोई भी हैवी चीज ऐसी कंस्ट्रक नहीं करनी चीए, यहां पर हमने इस बात का इस गर में खास ध्यान डखा गया है, अब आगे और डिसकस करते हैं मास्तल में नौल्फ तो हो गई, दो-तीन मीने तो लग गए, दो-तीन मीने का बाद य हैस अरा शुरू हया असा करना बंद करेंगे इनके वास्तु से मेरे को मैडिशन भी कम हो गई अब मैं इनके वास्तु से इतना खुश हूँ मैं सब को बोलती हूं कि इनका मास्तु करा हो तो बहुत पेनिफिट होगा यान की जैसे कि आप देख रहे कचन के जो अगनी कोन है साउटेज डेरेक्शन एक्जय्टली उसमेँ बर्नर यानि की गैस रखवा गया है क्योंकर बैस पुजिशन है रसोई में जो गैस की वो अगनी कोन में है तो जो भी यहां पे रसोई होती है, अगनी कोन की तरफ फेस होके होती है, अब यह थोड़ा सा distance है, water element ideally west या north की तरफ होना चीए, बट यहां के space constraints है, उस वज़े से हमने ध्यान रखाए कि main south east में बर्नर आए, और corner में यहां पे पानी का जो भी outlet है, और aqua guard और मिट्टी का जो मटका है, वो यहां पे plan करवा है, और जैसे कि मैंने बताए कि 1BHK का flat है, तो उसमें kitchen में ही हमने उसके north east corner में मंदीर रखवा है, तो north east corner में मंदीर होने से, वो काफी उसका फल अच्छा मिलता है, positive vibrations आती है, kitchen के north west की तरफ जो है आप देख सकते हैं, कि यहां पे पहल करवा के south east की तरफ platform बनवा है, और north west और west की तरफ आप देख सकते हैं, कि रेफ्रीजरेटर प्लान किया है, और exact north और north east का जो कोना है, kitchen का, वहां पे हमने मंदीर प्लान करवा है, और काफी अच्छे vibrations है, एक अलग separate पूजा का स्थान यहां पे मिलता है, kitchen के north east corner में के लिए समय है, कि यहां है, और आप 151 और डट आप ऐसे